hello student, कैसे हो आप लोग। स्टूडेंट, आज की इस video में class 12 भूगोल के महत्वपूर्ण 90 टॉपिक एक ही video में हम आपको बताने वाले हैं, जो पूरे किताब के चैप्टर के टॉपिक हैं। हर एक चैप्टर के important topics कवर करेंगे। यदि आप इन टॉपिक्स को तैयार कर लेते हैं तो इससे बाहर board exam में कुछ भी प्रश्न नहीं आएगा। जो इन टॉपिक्स को है 90 टॉपिक है और पूरे चैप्टर के एक एक चैप्टर के सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे। जो video को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। जितने भी स्टूडेंट इस बार पेपर देने वाले हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो मैं आज आपको टॉपिक्स बताने वाला हूँ, इसको लिखने में काफ़ी समय वेस्ट हुआ है, काफ़ी समय लगा है, हमें 4 से 5 घंटा लगा है, तो इससे आप video को लाइक कर दीजिए। चलिए देखते हैं कौन कौन से वो टॉपिक्स हैं जो कि 90 टॉपिक्स हैं, 90 टॉपिक। पहला जो हमारा चैप्टर है भूगोल यानी Geography का सबसे फर्स्ट चैप्टर है मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। Class 12 Geography का 70 नंबर का पूर्णांक होता है। तो पहला चैप्टर हमारा ये है मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। अब देखिए इनमें से कौन कौन से important topics आते हैं, मैं बता दूं आपको। देखिए जो चैप्टर होता है सबसे पहले मैं बता दूं आपका जो चैप्टर होगा उससे रिलेटेड सा काफ़ी question board exam में पूछे जाएंगे। जैसा कि पहला टॉपिक है हमारा मानव भूगोल की प्रकृति, या मानव भूगोल की प्रकृति किसे कहते हैं, मानव भूगोल किसे कहते हैं, ये आपका प्रश्न पूछा जाएगा। उसके बाद में जो दूसरा टॉपिक है हमारा क्या है, मानव भूगोल प्राकृतिक पर्यावरण। मानव भूगोल भी पूछा जा सकता है कि मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए, प्राकृतिक पर्यावरण क्या है, मानव भूगोल के अंतर्गत प्राकृतिक पर्यावरण का क्या तात्पर्य है, तो ये भी आपका question board exam में पूछा जा सकता है। जैसा कि जी हम आप देख सकते हैं हमारा तीसरा टॉपिक है मानव भूगोल की विभिन्न शाखाएं। तो ये आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में भी पूछा जा सकता है। इसका हमने एक video बनाया है जो कि मानव भूगोल की विभिन्न शाखाएं हैं, इसका उत्तर भी लिखना बताया है। तो मानव भूगोल की जो विभिन्न शाखाएं हैं, जनसंख्या भूगोल, प्राकृतिक भूगोल, कुछ 10 प्रकार की भूगोल लेती है, तो ये भी आप सॉल्व कर लीजिएगा, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। चौथा है मानव और पर्यावरण। क्या है, मानव और पर्यावरण के बारे में भी आपका पूछा जा सकता है। फर्स्ट चैप्टर के सभी टॉपिक्स हैं। पांचवा है आपका क्या, मानव भूगोल के विषय क्षेत्र के, के बारे में, जो मानव भूगोल है इसके विषय क्षेत्र के बारे में आपको बताना रहेगा। छः नंबर टॉपिक है मानव के प्राकृतिकरण। तो ये जो आपका छः टॉपिक है एक चैप्टर का, यदि आप board exam में तैयारी कर लें और आपका भी टारगेट है 70 में, क्या है 70 में उनहत्तर, सत्तर, उनहत्तर नंबर लाना, या 70 में 70 तो किसी का नहीं आएगा, बहुत एरर चांस में आता है, लेकिन 70 में 69 नंबर हम आपको जरूर दिलाएंगे। बस आप इन, इन सभी जो टॉपिक्स है तैयार कर लीजिए। इन सभी टॉपिक्स को यदि आप तैयार कर लेते तो मेरी गारंटी इन्हीं में से प्रश्न आपका board exam में पूछा जाएगा। और video को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इनसे बाहर कोई भी नहीं आएगा। बाद में कमेंट मत कीजिएगा क्योंकि सर आप नहीं आया था जो क्वेश्चन आपने बताया था। लास्ट तक video देखेंगे तभी तो सारा प्रश्न आएगा, तो लास्ट तक video देखिएगा, सारे टॉपिक को आप लिख लीजिए और तैयार कर लीजिए। उसके बाद में देखिए जो हमारा दूसरा टॉप जो हमारा है क्या है चैप्टर, दूसरा टैप चैप्टर देखिए विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि, जो हमारा दूसरा चैप्टर है भूगोल का, क्या है? विश्व जनसंख्या वितरण और घनत्व या वितरण घनत्व और वृद्धि, ये चैप्टर का नाम है। अब देखिए इनके जो चैप्टर के important topics हैं, सातवां जो आपका टॉपिक क्या है, जनसंख्या परिवर्तन। मैं आपको बताया था कि जो चैप्टर होगा उससे रिलेटेड क्वेश्चन जैसे आएगा, जैसे विश्व जनसंख्या क्या है, विश्व जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक लिखिए, तो ये सभी आपका टॉपिक पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर सातवां है जनसंख्या परिवर्तन किसे कहते हैं, इसके बारे में आंसर आपको देना है। आठवां है जन्म दर और मृत्यु दर में अंतर बताइए, डिफरेंस बताइए। नाइन्थ नंबर टॉपिक है जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, जैसा कि हम आपको बताए थे। तो ये आपका तीन टॉपिक है, इसमें और भी टॉपिक्स हैं, मैं दिखा दूं आपको। देखिए दस नंबर क्या है, प्रवास। प्रवास किसे कहते हैं, प्रवास को प्रभावित करने वाले कारक कौन है, तो ये आपको लिखना होगा। दस नंबर टॉपिक देखिए क्या है, जनंकिकीय संक्रमण। जनंकिकीय संक्रमण किसे कहते हैं, जनंकिकीय संक्रमण से आपका आशय क्या है। तो ये सभी जो प्रश्न एक है, इसका आंसर एक ही होगा। इसका प्रश्न कभी होता है क्या कि घुमा देता है, तो प्रश्न घुमाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, फर्क पड़ता है आंसर पर। तो आंसर एक ही होगा, प्रश्न किसी से जगह से पूछा जा सकता है। ग्यारह नंबर टॉपिक देखिए क्या है, आप्रवासी और उत्प्रवासी। आप्रवासी किसे कहते हैं और उत्प्रवासी किसे कहते हैं, ये भी पूछा जा सकता है। आप्रवासी और उत्प्रवासी में अंतर बताइए, ये भी आपका पूछा जा सकता है। तो इसका कई मीनिंग, कई कई अर्थ निकलता है, तो इसको तैयार कर लीजिएगा। बारह नंबर टॉपिक देखिए क्या है, जनसंख्या घनत्व के प्रकार या जनसंख्या घनत्व के प्रमुख प्रकार कौन कौन से हैं। तो ये हमारा कुछ टॉपिक है, आप देख लीजिए, जो हमारा दूसरा चैप्टर था उससे ये सारा टॉपिक है। इसको आप लिख लीजिए और अभी से जाइए तैयार कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी कम समय बचा है। काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर video लाइए जो कि important topics हो और जो board exam में सौ परसेंट आए। तो ये आज इन्हीं टॉपिक्स को मैं लेकर आया हूँ और इसमें से यदि आप तैयार कर लेते हैं तो इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। और जो भी मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देता हूँ वो भी तैयार कर लीजिएगा। अब देखिए हमारा तीसरा चैप्टर आ चुका है, क्या है, जनसंख्या संगठन। भूगोल का तीसरा चैप्टर है जनसंख्या संगठन। इसके important topics चलिए देख लेते हैं। देखिए तेरह नंबर पर देखिए जनसंख्या ग्रामीण नगरीय संगठन। जो जनसंख्या है ग्रामीण नगरीय संगठन के बारे में बताइए। जनसंख्या के आधार पर ग्रामीण नगरीय संगठन से आपका क्या समझते हैं या आप क्या समझते हैं, इसका आशय क्या है, ये कुछ इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है। चौदह नंबर टॉपिक देखिए, जनसंख्या संगठन किसे कहते हैं। पांचवा है लिंग अनुपात मापने का सूत्र बताइए, या लिंग अनुपात किसे कहते हैं, लिंग अनुपात किन किन देशों में है, ये भी आपको बताना है। इसका कई अर्थ निकल सकता है, बस आपको समझना है। सोलह नंबर देखिए, आयु संरचना, युवा संरचना क्या है, जो आयु संरचना है और युवा संरचना ये क्या है।
सत्रह नंबर देखिए, आयु लिंग में उत्तरदायी कारक, जो आयु लिंग में उत्तरदायी कारक है इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। तो ये सारे चैप्टर के हैं, आप जाएंगे सारे चैप्टर को मिलाएंगे, सारे क्वेश्चंस को मिलाएंगे, वो आपके चैप्टर में ही मिलेगा। आल चैप्टर के हम important topics बता रहे हैं, इतने ही टॉपिक्स को आप तैयार कर लीजिए, आप सत्तर में सत्तर लेकर आएंगे। सत्तर में सत्तर नहीं बल्कि सत्तर में उनहत्तर तो जरूर लेकर आएंगे। देखिए फोर्थ नंबर जो हमारा चैप्टर है मानव विकास, तीसरा था जनसंख्या संगठन, फोर्थ है मानव विकास। अब देखिए इसके जो important topics हैं मैं दिखा दूं आपको कौन-कौन से वो important topics हैं, क्योंकि board exam में इन्हीं टॉपिक्स का डिमांड रहता है और इन टॉपिक्स को तैयार कर लेते हैं। और मैं आगे आपको बताऊंगा मानचित्र से रिलेटेड कि किस प्रकार से उसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसको भी आप तैयार कर सकते हैं। तो फोर्थ नंबर में देखिए अट्ठारह नंबर में मानव विकास, मानव विकास किसे कहते हैं, या डॉक्टर महबूब उल हक के अनुसार मानव विकास की अवधारणा दीजिए, या मानव विकास की अवधारणा किन्होंने दिया, तो डॉक्टर महबूब उल के हक के अनुसार पूरा पूछा जाएगा। उसके बाद में मानव विकास के चार स्तंभों के बारे में बताइए, तो ये सारा इसी प्रकार से पूछा जा सकता है जो मानव विकास के अंतर्गत आएगा। उन्नीस नंबर टॉपिक देखिए, मानव विकास मूलभूत क्या है, जो मानव विकास मूलभूत है वो क्या है, इसको भी आप तैयार कर सकते हैं। बीस नंबर देखिए, सारे में जितने भी टॉपिक स्टूडेंट बता रहा हूँ आपसे रिक्वेस्ट है इसको नोट कर लीजिए कॉपी पेन में, कॉपी पेन में नोट कर और अभी तैयार कर लीजिए, क्योंकि इससे बाहर कोई भी प्रश्न नहीं आएगा board exam में, ये मेरी गारंटी है। यदि आप तैयार कर लेते हैं, video को शुरू से लेकर अंत तक देखकर और इसको कॉपी में लिख कर इसको तैयार कर लेते हैं तो इससे ही क्वेश्चन आएगा, क्योंकि चैप्टर से बाहर कोई भी प्रश्न board exam में नहीं पूछा जाता है, ये आपको याद रखना है। बीस नंबर टॉपिक देखिए क्या है, मानव विकास सूचकांक की गणना कैसे होती है, ये आपका दीर्घ उत्तरीय में प्रश्न पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप तैयार कर सकते हैं। उसके बाद में देखिए इक्कीस नंबर, मानव विकास के उपागम या मानव विकास के उपागमों की वर्णन कीजिए, ये भी आपका पूछा जा सकता है। बाईस नंबर टॉपिक देखिए क्या है, मानव विकास सूचकांक की गणना कैसे होती है, मानव विकास सूचकांक से आप क्या समझते हैं, तो ये सभी प्रश्न आपका मानव विकास चैप्टर से पूछा जा सकता है। तो बाईस टॉपिक इसमें था। चलिए देखते हैं अगला हमारा क्या आ जाता है। प्राथमिक क्रिया हमारा पांचवा चैप्टर है और ये भी काफ़ी ज़्यादा important चैप्टर है प्राथमिक क्रियाएं। अब इसके important topic देखिए, जो तेईस नंबर टॉपिक है वाणिज्य डेयरी कृषि। याद रखिएगा इस video में हम नब्बे टॉपिक को करेंगे जो कि ये हर एक चैप्टर का important topic है और इससे ही तैयार कीजिए, कॉपी पेन में लिख लीजिए। और यदि अभी आपने video को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये सब जो important topics है काफ़ी रिसर्च से लाया गया है और काफ़ी इसको लिखने में काफ़ी टाइम वेस्ट हुआ है। तो आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो सारा हमें मेहनत का वो मिल जाएगा फल। तो जो जो प्राथमिक क्रिया है, जो चैप्टर फाइव है, इसका जो important topics है तेईस नंबर देखिए, वाणिज्य डेयरी कृषि किसे कहते हैं, वाणिज्य डेयरी कृषि से आपका क्या अभिप्राय है।
24 नंबर देखिए टॉपिक, स्थानांतरण या झूमिंग कृषि कैसे किसे कहते हैं। जो स्थानांतरण और झूमिंग कृषि है, ये भी आपका स्थानांतरण कृषि भी एक है, झूमिंग कृषि भी एक है, तो ये कुछ इस प्रकार से आपका रहेगा, याद रखिएगा। झूमिंग कृषि में क्या होता है ना, ये अथवा लगाकर पूछा जा सकता है, तो इसका आंसर एक ही होगा, कई प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। 25 नंबर देखिए क्या है, बाजारीय सब्जी कृषि क्या है। जो बाजारीय सब्जी कृषि है ये क्या है, बाजारीय सब्जी कृषि से अभिप्राय क्या है, बाजारीय कृषि से इसका लाभ क्या है, सारा पूछा जा सकता है। 26 नंबर में देखिए आधुनिक कृषि, ट्रक कृषि, बगाती कृ-, बगाती कृषि, ये सब देखिए आधुनिक कृषि भी पूछा जा सकता है। ये सभी अति लघु उत्तरीय में आपका प्रश्न पूछा जा सकता है, यानी जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है ये सारा प्रश्न आपका पूछा जा सकता है। जैसे कि आधुनिक कृषि, ट्रक कृषि कैसे कहते हैं, ट्रक कृषि के बारे में आपका लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूछा जाता है, तैयार कर लीजिएगा। बगाती कृषि क्या है, तो ये सभी एक ही है, याद रखिएगा। 27 नंबर में देखिए चलवसिता क्या है, चलवसिता आर्थिक द्वितीय क्रिया अलग है, यानी चलवसिता के बारे में भी पूछा सकता है, आर्थिक द्वितीय क्रिया, ये सभी अलग-अलग है, ये आपका अति लघु उत्तरीय में पूछा जा सकता है। ये सभी आप नोट कर लीजिए और अभी से तैयारी में लुक जाइए। 6 नंबर जो हमारा चैप्टर है द्वितीय क्रियाएं, क्या है, द्वितीयक क्रियाएं। अब इसके जो important topics हैं उसको भी देख-, दिखा देते हैं हम आपको। 28 नंबर टॉपिक देखिए, प्राथमिक गतिविधियां क्या है, प्राथमिक गतिविधियां या द्वितीय गतिविधियां क्या है, इसका अंतर बताइए। दोनों में आपको डिफरेंस बताना है या दोनों में परिभाषा पूछा जा सकता है, ये भी आप लिख लीजिए। 29 नंबर देखिए, सूती कपड़ा उद्योग क्या है, सूती कपड़ा उद्योग क्या है, सूती कपड़ा उद्योग किन किन क्षेत्रों में प्रसिद्ध है, सूती कपड़ा उद्योग से आपका आशय क्या है, ये आपका पूछा जा सकता है। 30 नंबर टॉपिक जी देखिए, विश्व में लौह इस्पात उद्योग, जो विश्व है इसमें लौह इस्पात उद्योग किस प्रकार से है, विश्व में लौह इस्पात उद्योग कहाँ कहाँ पर विख्यात है, विश्व में लौह इस्पात का केंद्र कहाँ पर है, ये पूछा जा सकता है 30 नंबर टॉपिक में। सारे जो प्रश्न है आपके बुक से ही लिया गया है। 31 नंबर देखिए, यंत्रीकरण क्या है, यंत्रीकरण किसे कहते हैं, यंत्रीकरण क्या है, तो छोटा भी क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछा जा सकता है कि यंत्रीकरण क्या है, इतना ही क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, बस आपको परिभाषा दे देना है। 32 नंबर टॉपिक देखिए क्या है, प्राद्योगिक ध्रुव या कृषि ध्रुव क्या है, प्राद्योगिक ध्रुव या कृषि ध्रुव क्या है, दोनों में इसका आंसर देना रहेगा, दोनों का ये आपका अति लघु उत्तरीय में पूछा जा सकता है। तो 32 नंबर टॉपिक दोनों अलग-अलग है, कृषि उद्योग क्या है, प्रौद्योगिक उद्योग क्या है, दोनों पूछी जा सकता है। 33 नंबर में देखिए, स्वच्छंद उद्योग क्या है, स्वच्छंद उद्योग किसे कहते हैं, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। 34 नंबर टॉपिक है कुटीर उद्योग और लघु उद्योग, दोनों में अंतर बताना रहेगा या दोनों किसी का, दोनों में परिभाषा बताइए, दोनों में अलग-अलग डिफरेंस बताइए कि कुटीर उद्योग का किस स्थान है, लघु उद्योग का किस स्थान है, यानी अलग-अलग है, इसका आपको बिल्कुल परिभाषा देना रहेगा, ये आपको याद रखना है। अब देखिए हमारा आ जाता है क्या सातवां, सातवां चैप्टर आ जाता है तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप। भूगोल का सबसे ज़्यादा important टॉपिक है और जो भूगोल का जो आपका Geography का पेपर है काफ़ी नज़दीक आ रहा है। इसी में जो हम तैयारी है दिन रात मेहनत करके तैयारी आपकी करा रहे हैं ताकि आप board exam में काफ़ी अच्छे मार्क्स लेकर आए, board exam में आप काफ़ी अच्छा परफॉर्म करें। तो इसी बात पर आप लाइक कर दीजिए video को, शेयर जरूर कीजिएगा यदि आपको पसंद आता है। इन सभी टॉपिक्स के बारे में अपने दोस्तों की भी बताइए ताकि उन्हें भी board exam में काफ़ी अच्छा मार्क्स लाने का मौका मिले। पैंतीस नंबर टॉपिक देखिए क्या है, अंकीय विभाजक। अंकीय विभाजक काफ़ी ज़्यादा important question है, आप जाएंगे अपने बुक में ढूंढेंगे सारा प्रश्न आपको मिल जाएगा। अंकीय विभाजक क्या है, अंकीय विभाजक किसे कहते हैं, इतना ही प्रश्न पूछा जा सकता है अंकीय विभाजक का, तो इसको भी आप तैयार कर लीजिए। चार सेवाओं क्या है, संचार या संचार सेवाओं क्या है, संचार सेवाएं किसे कहते हैं, संचार सेवाओं से आपका क्या अभिप्राय है, तो इसको भी आप तैयार कर सकते हैं। सैंतीस नंबर देखिए परिवहन क्या है, परिवहन किसे कहते हैं। परिवहन इतना ही सिंपल से पूछा जा सकता है कि परिवहन से आपका क्या अभिप्राय है, परिवहन के प्रकारों का वर्णन कीजिए, ये इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उसके बाद में अड़तीस नंबर टॉपिक में देखिए क्या है, फुटकर व्यापार, व्यापार किसे कहते हैं, द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलाप, या ये सब जो है आपका अति लघु उत्तरीय में सारा प्रश्न पूछा जाएगा। अड़तीस नंबर टॉपिक में आपको ये तैयार करके जाना है। उनतालीस नंबर टॉपिक देखिए क्या है, आधुनिक आर्थिक विकास क्या है, जो आधुनिक आर्थिक विकास है ये किसे कहते हैं, इसका आधुनिक आर्थिक विकास में श्रम का क्या विभाजन है, इसका क्या अभिप्राय है, तो इसका आगे भी पूछा जा सकता है कुछ प्रकार से। तो हमारा सातवां टॉपिक भी हो गया। आठवां जो चैप्टर हमारा आ जाता है मानव बस्ती। क्या है, मानव बस्ती। टोटली जो है आपका जो चैप्टर पूछा जाता है खंड का और खंड खा में सिर्फ पंद्रह चैप्टर पूछे जाते हैं। उससे जो आपका खंड गा वाला आ जाता है उससे पांच चैप्टर आ जाता है जो मानचित्र संबंधित कार्य से रिलेटेड होते हैं। तो उस पर भी हमने video बनाया है, वो video भी जाकर आप देख सकते हैं। तो देखिए जो मानव बस्ती है ये इसके चैप्टर के जो important question है मैं दिखा दूँ आपको। चालीस नंबर टॉपिक देखिए क्या है, ग्रामीण और नगरीय बस्ती। जो ग्रामीण और नगरीय बस्ती है ये किसे कहते हैं, ग्रामीण और नगरीय बस्ती से अभिप्राय क्या है, इसको भी तैयार आप कर सकते हैं। इकतालीस नंबर टॉपिक देखिए, बस्ती को किसे कहते हैं या बस्ती को परिभाषित कीजिए, बस्ती से आपका अभिप्राय क्या है, बस्ती कितने प्रकार की होती है, ये सब आपका इकतालीस नंबर टॉपिक में पूछा जाएगा। बयालीस नंबर देखिए, मानव भूगोल क्या है, मानव भूगोल, मानव बस्तियों का क्या है, मानव भूगोल किसे कहते हैं, मानव बस्तियों से आपके क्या अभिप्राय है, बयालीस नंबर टॉपिक में ये पूछा जाएगा। तिरालीस नंबर टॉपिक देखिए, विकासशील देशों में मानव बस्तियाँ। स्टूडेंट अभी भी मौका है, इन सभी प्रश्नों को आप नोट कर लीजिए क्योंकि ये board exam से संबंधित हैं और इससे क्योंकि काफ़ी रिसर्च और काफ़ी मेहनत से ये सभी टॉपिक्स लेकर आया हूँ, तो board exam में आने के काफ़ी चांसेस हैं इन सभी प्रश्नों का, क्योंकि बहुत ही important है और पूरी बुक से ही आपका सारा प्रश्न पूछा जाएगा, इससे बाहर तो पूछा नहीं जाएगा। तो ये चैप्टर आल चैप्टर से लिया गया टॉपिक्स हैं।
तो ये विकासशील देशों में मानव बस्तियाँ का क्या अभिप्राय है, मानव बस्तियाँ का क्या समस्याएं हैं, विकासशील देशों में मानव बस्तियाँ की समस्याओं का वर्णन कीजिए, विकासशील देशों में मानव बस्ती किन कितने प्रकार की होते हैं ये बताइए। तो ये भी तैयार कर लीजिएगा। चौवालीस नंबर टॉपिक है हमारा, दस लाख की आबादी जो जनसंख्या को पार करने वाला पहला दोष कौन है, या सहत या सघन अधिवास क्या है, ये दोनों अति लघु उत्तरीय में पूछे जा सकते हैं। पैंतालीस में देखिए क्या है, नगरीय बस्तियों का आकार, जो नगरीय बस्तियाँ हैं इसमें आकार बताना है आपको। पैंतालीस नंबर टॉपिक में ये बताया गया है, तो ये नगरीय बस्ती का आकार भी आप समझ सकते हैं। अब हमारा आ गया है नाइन्थ नंबर चैप्टर क्या है, जनसंख्या वितरण, घनत्व वृद्धि और संगठन। यहाँ से हमारा खंड खा का सीरीज स्टार्ट हो चुका है। अभी तक जो हमने पढ़ा तो वो आपका था क्या, फर्स्ट यानी खंड सेक्शन ए से, सेक्शन ए से था। अब यहाँ तक हमारा सेक्शन बी से अब यहाँ से शुरुआत होगा जो कि नाइन्थ नंबर चैप्टर से है। देखिए जो जनसंख्या वितरण, घनत्व और वृद्धि का संगठन है, इसको देखिए कौन कौन से चैप्टर है हमारा, कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। देखिए छियालीस नंबर जो टॉपिक है, जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारण या जनसंख्या के वितरण क्या है। उसके बाद में देखिए आसमान वितरण, जनसंख्या आसमान वितरण क्या है। यहाँ से अब देखिए यहाँ पर आ चुका है अड़तालीस नंबर टॉपिक में, जैसा कि मैं आपको बताया जनसंख्या वृद्धि के कारण बताइए, जनसंख्या वृद्धि से अभिप्राय क्या है, जनसंख्या वृद्धि हमारे भारत पर किस प्रकार से अपना कहर बरसाया हुआ है या कहर डाला हुआ है, इस पर आपको टिप्पणी लिखना होगा। उसके बाद में उनचास नंबर टॉपिक देखिए क्या है, जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण क्या है, जो जनसंख्या वृद्धि है इस पर नियंत्रण किस प्रकार से लाया जा सकता है, इसके बारे में बताना है आपको। पचास नंबर हमारा टॉपिक है कृषि सेक्टर में भारतीय श्रमिक अंश संकलन। जो कृषि सेक्टर है इसमें जो भारतीय श्रमिक है इसका अंश संकलन के बारे में बताइए। इक्यावन नंबर टॉपिक है मानव संसाधन। जो मानव संसाधन है, मानव संसाधन किसे कहते हैं, मानव संसाधन जो है मानव बस्ती पर किस प्रकार से अपना वो है, यानी मानव बस्तियाँ का किस प्रकार से लाभ है, मानव बस्ती किसे कहते हैं। ये हमारा हो गया। दस नंबर जो चैप्टर है हमारा प्रवास प्रकार कारण और परिणाम। जो हमारा दस नंबर चैप्टर है क्या है, प्रवास प्रकार कारण और परिणाम, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब इसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते हैं वो भी हम देख लेते हैं। बावन नंबर में देखिए क्या है, भारतीय प्रसार की तरंगे। क्या है, जो भारतीय प्रसार है इसकी तरंगे के बारे में बताइए। उसके बाद में बावन तिरपन, तिरपन देखिए प्रवास प्रकार कारण, प्रवास से आपका क्या अभिप्राय है, प्रवास किन किन देशों में है, प्रवास और प्रवास के कारण क्या है, प्रवास में क्या क्या स्थान है, ये भाई आपको बताना रहेगा। चौवन नंबर टॉपिक देखिए, जो प्रवास के कारण जो ग्रामीण पलायन कर रहे हैं, यानी एक देश से दूसरे देश या एक देश एक राज्य से दूसरे राज्य जा रहे हैं, तो ग्रामीण पलायन के बारे में बताइए, इसका भी आपको डिटेल में आंसर देना रहेगा, बिल्कुल पॉइंट वाइज आंसर देना है, याद रखिएगा। पचपन नंबर जो हमारा टॉपिक है क्या है, वर्ष उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना के बारे में बताइए कि जनगणना जो उन्नीस सौ इकसठ में किस प्रकार से हुई थी भारत की जनगणना।
छप्पन नंबर टॉपिक देखिए, भारत में अंतर्राष्ट्रीय प्रवास। जो भारत में अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है कौन से हैं, या अंतर्राष्ट्रीय परिवार किस प्रकार से जाते हैं। सत्तावन नंबर देखिए, जीवन पर्याप्त क्या है, जीवन पर्यत प्रवासी या आंतरिक प्रवास किसे कहते हैं, इसका बारे में आपको डिटेल में आंसर देना है। याद रखिएगा जितना भी ये टॉपिक मैं बता रहा हूँ सारा जेन्युइन है, board exam से संबंधित है, और नोट कर लेंगे, तैयार कर लेंगे तो आप ही के लिए फ़ायदेमंद होगा, आप ही काफ़ी अच्छे मार्क्स लेकर आओगे। उसके बाद में देखिए जो हमारा इलेवेंथ नंबर चैप्टर आ जाता है, क्या है, मानव विकास। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है मानव विकास, वो भूगोल का तो खासकर और भी इंपॉर्टेंट है। अब इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं दिखा दूं आपको। अट्ठावन नंबर में देखिए सामाजिक सशक्तिकरण, अट्ठावन नंबर टॉपिक है सामाजिक सशक्तिकरण किसे कहते हैं, सामाजिक सशक्तिकरण से आपका अभिप्राय क्या है, ये तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में उनसठ नंबर देखिए, मानव विकास संबंध पर्यावरण और विकास, मानव विकास संबंध और पर्यावरण विकास उनसठ नंबर टॉपिक था। साठ नंबर टॉपिक है मानव विकास। जैसा कि हमने आपको शुरुआत में ही बताया था कि चैप्टर से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे प्रवास, प्रकार, कारण और परिणाम। तो प्रवास के आधार पर कई मीनिंग उसके निकल सके आते हैं, प्रश्न का कई वो निकल कर आता है आधार, कई उसका सूत्र निकल कर आता है। तो साठ नंबर पे हमारा मानव विकास किसे कहते हैं, इसके बारे में भी आप बताइएगा। इकसठ नंबर में देखिए भारत में घटते लिंगानुपात क्या है, इकसठ नंबर में है भारत में घटते लिंगानुपात क्या है, भारत में घटते लिंगानुपात के दो कारण बताइए, भारत में लिंगानुपात किस प्रकार से घट रहे हैं, भारत में बच्चों के घटते दो कारण बताइए। तो ये सारा मानव विकास से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, तो टॉपिक आप इन सभी को तैयार कर लीजिए। तो मानव विकास से भी हमारा क्लियर हो गया जो टॉपिक है। अब हमारा आ चुका है मानव बस्तियाँ, क्या है मानव बस्तियाँ, बारह नंबर चैप्टर है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर चैप्टर है, इसको भी आपको तैयार करके जाना है। जितना भी हमने बताया था आपको, हर एक हमने सोशियोलॉजी का चैप्टर बनाया, नागरिक शास्त्र का बनाया इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, और भी यदि आप कहेंगे और भी टॉपिक्स ले आने के लिए तो आज हमारा Geography का भी कंप्लीट होता जा रहा है। यदि आप कहेंगे और भी video लाने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से रिलेटेड होगा तो वो video भी जल्द ही आएगा, बस आप कमेंट कीजिएगा और वो भी video हम जल्द आपके लिए लेकर आएंगे। उसके बाद में चलिए देखते हैं जो हमारा अगला आ जाता है, क्या आ जाता है मानव बस्तियाँ। अब इसके इंपॉर्टेंट जो चैप जो टॉपिक है बासठ नंबर में देखिए, भारत में नगरों का विकास क्रम किस प्रकार से है। तिरालीस नंबर में है, तिरसठ नंबर में गुच्छित बस्तियाँ किसे कहते हैं, चौंसठ में पल्ली बस्तियाँ किसे कहते हैं, पैंसठ में उत्तर प्रदेश के ग्रामीण बस्तियों का प्रकार किस प्रकार से है या कितने प्रकार के हैं, छाछठ नंबर में है जनसंख्या आकार के आधार पर नगरों नगरों का वर्गीकरण या जनसंख्या आधा, आ, आकार के आधार पर नगरों का संक्षिप्त परिचय, ये भी आपका पूछा जा सकता है।
सड़सठ में देखिए क्या है, नगरों का प्रकारात्मक वर्गीकरण, नगरों का प्रकारात्मक वर्गीकरण किस प्रकार से सड़सठ नंबर टॉपिक में ये आपको बताना रहेगा। उसके बाद में देखिए तेरह नंबर हमारा जल संसाधन, क्या है, जल संसाधन, तेरह नंबर हमारा चैप्टर है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब इसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको भी मैं बता देता हूँ। देखिए अड़सठ नंबर में हमारा क्या है, जो अड़सठ नंबर है नीरू मीरू जल संभर, अड़सठ नंबर ये हमारा टॉपिक है। और इसका जो हमारा जल संसाधन से जो सारे क्वेश्चन हैं, नीरू मीरू जल संभर, ये काफ़ी ज़्यादा अड़सठ नंबर में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिए। उनहत्तर में देखिए क्या है, जल संभर प्रबंधन, जल संभर प्रबंधन किसे कहते हैं, विकास में जल संभर प्रबंधन का क्या लाभ है, या टिप्पणी लिखिए जल संभर प्रबंधन में, या वायु प्रदूषण, तो सारा जो क्वेश्चन है ये सारा आपका जल संसाधन से रहेगा। उसके बाद में देखिए जो हमारा सत्तर नंबर टॉपिक क्या आ जाता है, भारत में सिंचाई, भारत में सिंचाई से जल संभर प्रबंधन पर क्या लाभ है, तो भारत में सिंचाई से लाभ क्या है ये भी आपका बताना रहेगा जल संसाधन से, कि जो चैप्टर है चैप्टर से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन board exam में आपको देखने को मिल जाएंगे। इकहत्तर नंबर टॉपिक देखिए क्या है, जल विकास के लिए उत्तरदायी कारक, जो जल विकास है इसके लिए उत्तरदायी कारक कौन-कौन से हैं इसको भी आपको तैयार करके जाना है। बहत्तर नंबर में देखिए क्या है, देश में जल संसाधन उपलब्धता किस प्रकार से है, या देश के जल उपलब्धता या संसाधन उपलब्धता क्या है, ये भी आप बहत्तर नंबर टॉपिक में बता सकते हैं। चौदह नंबर चैप्टर देखिए क्या है, खनिज तथा ऊर्जा संसाधन, चौदह नंबर चैप्टर है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो खनिज तथा ऊर्जा संसाधन के ऊपर है। तो चौदह नंबर चैप्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी हम दिखा देते हैं कौन कौन से हैं, जो इनके कौन कौन से क्वेश्चंस हैं। देखिए तिहत्तर नंबर जो हमारा टॉपिक है, खनिज किसे कहते हैं, खनिज क्या है, ये भी आपका पूछा जा सकता है, ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी खनिज के बारे में पूछा जाएगा। चौहत्तर नंबर में देखिए जैव ऊर्जा किसे कहते हैं, जैव ऊर्जा से क्या अभिप्राय है, जैव ऊर्जा कितने प्रकार के होते हैं, ये भी आपको तैयार कर लेना है। पचहत्तर नंबर देखिए, भारत में जल विद्युत क्या है, जो भारत में जल विद्युत है ये किस प्रकार से है, भारत में जल विद्युत से अभिप्राय क्या है, इससे आगे भी पूछा पूछा जा सकता है, जैसा कि देख सकते हैं। छिहत्तर नंबर में है संसाधन, क्या है, संसाधन संरक्षण किसे कहते हैं। तो आप जाएंगे सारे जो चैप्टर है, मैं चैप्टर के अनुसार बता रहा हूँ, सारे चैप्टर में जाए सारे क्वेश्चंस को आप मिला सकते हैं। संसाधन संरक्षण क्या है। सतहत्तर में देखिए खनिज संसाधनों के संरक्षण, जो खनिज संसाधन है इसके जो संरक्षण है इसके बारे में भी आपको बताना रहेगा। अठहत्तर नंबर देखिए नाभिकीय ऊर्जा किसे कहते हैं, नाभिकीय ऊर्जा या सेव जैव ऊर्जा किसे कहते हैं, दोनों आपका डिफरेंस भी पूछा जा सकता है, जैसा कि आप पता होगा। उसके बाद में देखिए क्या है उनहत्तर में क्या है, अठहत्तर उनहत्तर देखिए सतहत्तर भी हमारा होगा कंप्लीट, अठहत्तर भी हो गया, उसके बाद उन्यासी अब हमारा आ गया क्या है, उन्यासी नंबर में देखिए भारत में पेट्रोलियम, जो भारत में पेट्रोलियम संसाधन है इसके बारे में भी बताइए, जो भारत में पेट्रोलियम संसाधन किस प्रकार से है, भारत में पेट्रोलियम संसाधन से क्या अभिप्राय है, तो इसका भी डिटेल इसका आंसर आपको देना है। खासकर Geography के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सभी टॉपिक्स। आपसे रिक्वेस्ट है तैयार कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पंद्रह नंबर जो हमारा चैप्टर है, भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में नियोजन और सतत पोषणीय विकास, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। सभी चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कहीं से क्वेश्चन board exam में पूछा जा सकता है। अस्सी नंबर जो हमारा टॉपिक क्या है देखिए, सूखा संभावी, सूखा संभावी किसे कहते हैं, ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है, तैयार कर लीजिए। इक्यासी नंबर टॉपिक देखिए, इंदिरा गांधी नहर कमान क्या है, जो इंदिरा गांधी नहर कमान है ये किसे कहते हैं, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में बयालीस नंबर देखिए, सतत पोषणीय विकास किसे कहते हैं। इन सभी प्रश्नों का यदि आप एक एक प्रश्नों का उत्तर सर्च करेंगे बोर्ड गूगल पर या यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। हमारा बस चैनल का नाम लिख दीजिएगा यूट्यूब पर, आपको वीडियो मिल जाएगा। बयासी नंबर देखिए क्या है, बयासी नंबर भी हमारा होगा सतत पोषणीय विकास कार्यक्रम। उसके बाद में तिरासी नंबर देखिए, नियोजन के उपागम या नियोजन के उपागम कितने प्रकार से हैं, इसके भी आप तैयार कर सकते हैं नियोजन के उपागमों के बारे में। चौरासी नंबर है हमारा, भरमौर जनजाति किसे कहते हैं, भरमौर जनजाति कितने प्रकार के होते हैं, ये जनजाति कहाँ पाए जाते हैं, तो ये आपका अति लघु उत्तरीय में भी पूछा जा सकता है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये सारा जो मैं टॉपिक्स बता रहा हूँ ये आपके अति लघु उत्तरीय के हैं, लघु उत्तरीय के हैं और दीर्घ उत्तरीय से हैं, तीनों से लिया गया है। और जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो वीडियो भी हम जल्द लेकर आएंगे, जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का हम सीरियल वाइज तैयारी आपका कराएंगे। उसके बाद में देखिए हमारा क्या आ जाता है, सोलह नंबर देखिए चैप्टर, भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में चयनित कुछ क्या है मुद्दे एवं समस्या। जो भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में जो चयनित कुछ मुद्दे एवं समस्या के बारे में है, तो जो भौगोलिक परिप्रेक्ष्य यानी सोलह नंबर चैप्टर है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मैं दिखा दूं इसके जो important topics हैं। देखिए पचासी नंबर जो टॉपिक है, भारत में पर्यावरण प्रदूषण किसे कहते हैं, या भारत में या पर्यावरण प्रदूषण से आपका क्या अभिप्राय है, पर्यावरण प्रदूषण कितने प्रकार के होते हैं, सोलह नंबर चैप्टर का ये important topic है। छियालीस नंबर देखिए क्या है, टिप्पणी लिखिए वायु प्रदूषण के बारे में, या टिप्पणी लिखिए जल प्रदूषण के बारे में, या टिप्पणी लिखिए रासायनिक प्रदूषण के बारे में, टिप्पणी लिखिए क्या है जो है, टिप्पणी लिखिए रासायनिक प्रदूषण के, ध्वनि प्रदूषण के बारे में। तो कोई भी टिप्पणी के बारे में पूछा जा सकता है, बस आपको या टिप्पणी लिखिए या निबंध लिखिए, ये कुछ इस प्रकार से आपका दीर्घ उत्तरीय में पूछा जा सकता है। उसके बाद में देखिए हमारा क्या है, सतासी जो हमारा टॉपिक है, प्रदूषण के प्रकार एवं स्रोत, प्रदूषण कितने प्रकार के होते हैं, प्रदूषण के स्रोत कौन कौन से हैं, ये अभी आपको तैयार करके जाना है। अठासी नंबर देखिए क्या है, भूनिम्नीकरण। जो भूनिम्नीकरण है इसको भी आप तैयार कर सकते हैं, भूनिम्नीकरण के कितने प्रकार के होते हैं, भूनिम्नीकरण से आपका अभिप्राय क्या है, तो ये अठासी नंबर टॉपिक में आपको समझना है। उसके बाद में देखिए नवासी नंबर जो हमारा टॉपिक क्या है, जल के अविवेकपूर्ण आयोग। जल के अविवेकपूर्ण आयोग कितने प्रकार से हैं, जल के अविवेकपूर्ण उपयोग किसे कहते हैं, या इसका जो अर्थ आएगा, कई प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो जाएंगे सोलह नंबर क्वेश्चन में मिलाएंगे, इसका आंसर मिल जाएगा आपको। ये सारे जो क्वेश्चन हैं, जो सारे मैं टॉपिक बता रहा हूँ, आपसे रिक्वेस्ट है तैयार कर लीजिएगा। और यदि आप इससे तैयार करके जाते हैं पूरा टॉपिक तो क्वेश्चन आएगा board exam में, नहीं तो काफ़ी स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर आपने जो बताया था वो आया नहीं board exam में। तो जब टॉपिक को तैयार करोगे, जो भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ, प्रीव्यू ईयर का जो हमारा video वो भी देखिए, उससे भी काफ़ी क्वेश्चन board exam में पूछे जा सकते हैं, तो उसको भी आप तैयार कर सकते हैं। नब्बे नंबर जो हमारा टॉपिक है, प्रदूषण और प्रदूषकों में भेद कीजिए। जो प्रदूषण है और प्रदूषकों में आपको भेद करना है, दोनों में आपको अंतर बताना है। प्रदूषण किसे कहते हैं या प्रदूषक में इसका दोनों का भेद बताइए संक्षेप में। तो ये हमारा नब्बे टॉपिक है, आप देख सकते हैं नब्बे टॉपिक, और जो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है class 12 Geography के लिए। यदि आप इनमें से तैयार करके जाते हैं, सारे जो टॉपिक्स हैं नब्बे टॉपिक है, important टॉपिक है, और इसको लिखने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगा है। तो video को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, याद रखिएगा video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और इन सभी टॉपिक्स को आप रिक्वेस्ट है तैयार कर लीजिए। यदि आप Geography का इस बार पेपर देने वाले हैं तो काफ़ी ज़्यादा important टॉपिक है। तो मिलता है नेक्स्ट video में। I hope कि आज का video आपको पसंद आया है। पसंद आए तो video को शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, लाइक कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। पढ़ते रहिए और अच्छे से तैयारी आप करते रहिए।